दोस्तों, ये है रियलमी ब्रांड के realmebuds2 earphone और दोस्तों, ये जब लॉन्च हुए थे, जब छः सौ रुपये की प्राइस में आते थे और दोस्तों अभी ये पाँच सौ रुपये की प्राइस में हमें मिल जाते हैं कभी-कभी। और दोस्तों नॉर्मली बिना सेल के भी हमें पाँच सौ रुपये के कभी-कभी देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों अब पाँच सौ की प्राइस में आपको ये खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए, तो इस वीडियो को देखें दोस्तों। इसमें मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको ये पाँच सौ की प्राइस के हिसाब से खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए। और दोस्तों आप सेल में अगर कुछ बड़े गैजेट परचेज करते हैं, जैसे कि एक हज़ार रुपये या दो हज़ार रुपये से ऊपर के गैजेट परचेज करते हैं, क्योंकि दोस्तों सेल में जो लिमिट होती है वो मिनिमम परचेज लिमिट दो हज़ार के आसपास होती है। तो दोस्तों अगर आप दो हज़ार से ऊपर का कोई प्रोडक्ट परचेज करते हैं और उसके साथ अगर आप इसे ऐड कर लेते हैं तो दोस्तों ये पाँच सौ रुपये में आपको इसमें पचास रुपये का डिस्काउंट मिल जाएगा। मतलब दस परसेंट के हिसाब से दोस्तों इसमें पचास रुपये का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। तो दोस्तों अगर आप इसे इस तरीके से परचेज कर पाते हैं तो फाइनली आपको ये चार सौ पचास रुपये का मिल जाएगा। तो चार सौ पचास के हिसाब से दोस्तों सुपर किलर डील है। और दोस्तों पाँच सौ रुपये के हिसाब से भी काफी अच्छी डील है। और दोस्तों अगर बॉक्स के पैकेजिंग की बात करूँ तो पैकेजिंग कुछ हमें इस टाइप से देखने को मिल जाती है। अमेजोन पर दोस्तों नॉर्मली ये पाँच सौ रुपये का मिल जाता है कभी कभी। फ्लिपकार्ट पर तो दोस्तों कम ही देखने को मिलता है, लेकिन अमेजोन पर ज़्यादा ये देखने को मिल जाता है पाँच सौ रुपये की प्राइस में। और दोस्तों ये ईयरफोन अभी भी पाँच सौ रुपये के प्राइस के आसपास वाले ईयरफोन को टक्कर दे रहा है, मतलब छः सौ सात सौ रुपये के ईयरफोन को भी ये ईयरफोन टक्कर दे देता है। तो दोस्तों आप इसे पाँच सौ की प्राइस में खरीद सकते हैं बेझिझक। और दोस्तों जैसा कि मैंने पहले बताया आपको, अगर आप इसे उस तरीके से खरीद लेते हैं तो यह आपको चार सौ पचास का ही मिल जाएगा। वो तो आपके लिए दोस्तों काफ़ी अच्छी डील होगी सही, फिर तो आपको मिस करना ही नहीं है। और बॉक्स को मैं फटाफट से ओपन करके आपको लुकिंग बता देता हूँ ईयरफोन्स की। देखिए आप, ये सबसे पहले हमें ईयर टिप्स देखने को मिल जाती है इसमें, उसके बाद हमें ये ईयरफोन देखने को मिलते हैं और उसके साथ हमें दोस्तों ये मैनुअल देखने को मिलता है छोटा सा, तो इस टाइप से देखने को मिल जाते हैं हमें। तो दोस्तों ओवरऑल क्वालिटी, कंफर्ट और साउंड क्वालिटी की बात करूँ तो दोस्तों ये ईयरफोन तीनों में किंग है। मतलब जो आपकी दोस्तों रिक्वायरमेंट होती है बेसिक, उसके हिसाब से ये ईयरफोन किंग है। लेकिन दोस्तों कभी-कभी कुछ यूजर्स को लोअर बेस की साउंड क्वालिटी पसंद आती है, तो दोस्तों उन यूजर्स के लिए ये ईयरफोन नहीं है। ये ईयरफोन दोस्तों उन यूजर्स के लिए है जिनको बेस वाला साउंड पसंद आता है, मतलब साउंड दोस्तों बेस के साथ मिक्स हो तो ये ईयरफोन दोस्तों उनको पसंद आने वाले हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपको सिग्नेचर टाइप साउंड चाहिए, मतलब थोड़ा प्रीमियमनेस वाला साउंड चाहिए, तो दोस्तों आप जे बी एल वगैरह पे जाएं। J B L C hundred S I आपके लिए बेस्ट रहेगा। और भी दोस्तों जो भी ऑप्शन होंगे मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप चेक कर लेना, या दोस्तों आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आप दोस्तों इस वीडियो को बाद में देखेंगे तो हो सकता है नए ऑप्शन आ जाए, तो आप दोस्तों कमेंट करके एक बार मुझसे पूछ लेना, ताकि जो भी दोस्तों अपडेटेड या लेटेस्ट ईयरफोन होगा तो वो मैं आपको बता दूंगा कमेंट में, तो आप पूछ सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अगर इस ईयरफोन की कमी की बात करूँ तो कमी तो मुझे दोस्तों ओवरऑल कहीं भी कुछ देखने को नहीं मिली खास। बस दोस्तों ये बेस की जो प्रॉब्लम है ये आपको देखने को मिल सकती है अगर आप बेस लवर नहीं है तो। तो दोस्तों ईयरफोन तो काफ़ी अच्छा है और साउंड और डिजाइन काफ़ी अच्छी है और बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी है और दोस्तों मतलब क्लियरिटी भी अच्छी है साउंड की कहीं ना कहीं।
और पंची साउंड है। उसके बाद साउंड क्वालिटी भी दोस्तों लाउड है और वैल्यू फॉर मनी ईयरफोन है आपके लिए। तो दोस्तों आप इसे 500 के हिसाब से परचेज कर सकते हैं। और दोस्तों जो मैंने ट्रिक बताई उसके हिसाब से भी आज से 450 में परचेज कर सकते हैं, अगर आप वो ट्रिक फॉलो कर पाते हैं तो। और दोस्तों वीडियो के एंड में मैं एक बात कहना चाहूँगा आपसे, दोस्तों इसकी सील का जरूर ध्यान रखें जब भी आप इसे परचेज करें। मतलब दोस्तों जब भी आप ईयरफोन खरीदें या जब भी आप इसे ओपन करें तो इसकी सील का जरूर ध्यान रखें। दोस्तों सील ओरिजिनल होना चाहिए, मतलब सील कहीं से भी ब्रोक नहीं होना चाहिए और बॉक्स की कंडीशन अच्छी होना चाहिए। किसी भी दोस्तों आप ऑनलाइन प्रोडक्ट को परचेज करें तो ये आपको ध्यान रखना है। दोस्तों इसमें कभी कभी डुप्लीकेट ईयरफोन भी हमें चेप दिए जाते हैं सेलर की तरफ से। और दोस्तों इस काम में हम सेलर की गलती कहेंगे। और दोस्तों ये मेरे साथ पहले भी हो चुका है बहुत बार, मतलब हमें डुप्लीकेट ईयरफोन भेज दिए जाते हैं तो दोस्तों उसको हमें फिर बाद में रिप्लेस करवाना पड़ता है। और दोस्तों अगर आपने ध्यान नहीं दिया इस बात पर और आपको दस दिन तक पता नहीं चला तो दोस्तों आपके पैसे बर्बाद हो सकते हैं, मतलब आपको डुप्लीकेट आइटम मिल सकता है। तो दोस्तों आप पहले दिन ही ईयरफोन्स को चेक कर लें, या जो भी दोस्तों आप ऑनलाइन प्रोडक्ट परचेज करें उसको अच्छे से चेक कर लें कि वो जेन्युइन है कि नहीं। दोस्तों डुप्लीकेट ईयरफोन की पहचान के लिए आपको बस इतना सा करना है, आपको साउंड क्वालिटी दोस्तों अच्छे से सुननी है ध्यान से। और दोस्तों कहीं ना कहीं आजकल तो साउंड क्वालिटी में भी दोस्तों ज़्यादा अंतर देखने को नहीं मिलता है, लेकिन दोस्तों आप ओवरऑल कभी भी किसी भी ईयरफोन को देखेंगे जो कि डुप्लीकेट होता है उसकी डिजाइन दोस्तों आपको कहीं ना कहीं दूसरी देखने को मिलेगी, मतलब कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो अंतर आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों अगर आपको जरा सा भी डिफरेंस फील होता है तो आप दोस्तों उसको नोटिस करें और रिप्लेस करवाएं अपनी ईयरफोन या रिफंड लें अपना जो भी है वो आप देख लें। और दोस्तों अगर आप हो सके तो पहले किसी ओरिजिनल प्रोडक्ट को चेक कर लें, उसके बाद दोस्तों आप अपना प्रोडक्ट परचेज करें, तो वो ऑप्शन आपके लिए सबसे अच्छा होगा। और आप इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें दोस्तों, ये दोस्तों स्पेशल हाईलाइटेड पॉइंट रखें आप अपने माइंड में नोटिस। तो दोस्तों इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें आप दोस्तों, डुप्लीकेट और फेक चीज़ों को अवॉइड करें और पहचानें उन्हें। तो दोस्तों फाइनली मेरा यही फीडबैक था आपके लिए इस ईयरफोन के बारे में। और जो भी दोस्तों मैंने अभी बातें बताई उनको जरूर ध्यान रखें दोस्तों आप। फिर भी दोस्तों आपका कोई सवाल और सुझाव हो तो कमेंट जरूर करें। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।